अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। इस वीडियो में आपको मैं एक नई सोसाइटी जिसके हवाले से काफ़ी ज़्यादा कराची बेल्ट के जो लोग लोग हैं कराची सिटी से बहुत ज़्यादा क्यूरीज आती हैं उनकी कि इस सोसाइटीज़ के हवाले से मैं एक्सप्लेन करूँ, इसकी वीडियो बनाऊँ। तो ये फर्स्ट वीडियो सोसाइटी के हवाले से। The society name is Seven Wonder City Islamabad. अब इस सोसाइटी की मैं तीन चीज़ें जो मेन बताऊंगा। नंबर वन इसके what is the location of Seven Wonder City, number two who is the developer of Seven Wonder City, and number three what are the current prices in Seven Wonder City, और जो रिवाइज होने के बाद न्यू प्राइसेस हैं उसके हवाले से बताऊंगा। सबसे पहले जो location location जो है Seven Wonder City की, अगर आप हकला मोटरवे पे, जिसे D I D I Khan Hakla motorway, जिसका न्यू सी पैक रूट अभी लॉन्च किया गया है, इफ्तिताह नहीं किया गया, बट ये सी पैक रूट जो है ऑपरेशनल है, जो न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट की बिल्कुल बैक साइड पे है। अब इस सी पैक रूट पे अब डिफरेंट सोसाइटीज़ आना शुरू हो गई हैं। जैसे अप्रैल में लॉन्च हुई थी सोसाइटी nova city Islamabad, अब ये दूसरी सोसाइटी है, और आगे जाके मोटरवे सिटी इस्लामाबाद भी इसी जगह पे लोकेट करती है। अब बात करते हैं जी Seven Wonder City के हवाले से। Seven Wonder City की जो सबसे बड़ी बात है लोकेशन की, इसका फ्रंट जो है वो सी पैक रूट पे है, न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट की विसिनिटी में है, उसकी बैक साइड पे वाक़ है। तो आप इजीली टू से थ्री मिनट्स की एक्सेस लेके Seven Wonder City में जा सकते हैं। ये बड़ी ईजी एक्सेस बनती है। तो Seven Wonder City की एक्सेस के लिहाज से देखा जाए तो बड़ी प्राइम एक्सेस बनती है, क्योंकि न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट की विसिनिटी में जो सोसाइटीज़ आने वाले दिनों में आएंगी उनका फ्यूचर जाहिर सी बात है काफ़ी ब्राइट होगा। क्यों ब्राइट होगा? जो भी एयरपोर्ट की विसिनिटी होती है उसके पास ऑटोमेटिकली जो रियल एस्टेट की चीज़ें होती हैं उनकी प्राइसेस में काफ़ी खातर ख्वाह जंप आते हैं। जैसे कि पास में आपने न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट को देखें तो उसके पास मुमताज़ सिटी टॉप सिटी की एग्जांपल है। ओल्ड इस्लामाबाद एयरपोर्ट देखें, बेनज़ीर भुट्टो एयरपोर्ट, तो उसके पास आपके पास फजल टाउन की एग्जांपल है, गुलजार कायद की एग्जांपल है, और डिफरेंट सोसाइटीज़ यहाँ पे भी हैं जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा, इवन जो gulberg Islamabad है इसको भी जब मार्केट किया जाता था तो इसमें एयरपोर्ट का नाम लिया जाता तो एयरपोर्ट की काफ़ी ज़्यादा अहमियत है इस केस में। तो location wise new Islamabad airport की विसिनिटी में सोसाइटी हो तो डेफिनेटली उसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट आता है उस सोसाइटी की मार्केट वैल्यू पे। अब बात करते हैं डेवलपर के हवाले से। डेवलपर की हिस्ट्री बहुत ज़्यादा अहम होती है because the developer is the entity जिसकी जेब में आपके पैसे जाते हैं। तो डेवलपर की हिस्ट्री बहुत मैटर करती है कि जिस डेवलपर की आप प्रोडक्ट पर ट्रस्ट कर रहे हैं उस प्रोडक्ट की पास्ट में हिस्ट्री क्या है, उसने डिलीवरेंस क्या की है, उसकी डिलीवरेंस को देखते हुए आप उस डेवलपर पर ट्रस्ट करते हैं। जैसे जो भी इंडिविजुअल है, लेट से प्लॉट बाय करते हैं इस्लामाबाद में, तो आप डीएचए का नाम लेते हैं, तो डीएचए के पीछे डेवलपर जो है that is A W T, army welfare trust, तो आपका ऑटोमेटिकली ट्रस्ट डेवलप हो जाता है कि आर्मी आर्मी की सोसाइटी है। आप गुलबर्ग में प्लॉट लेते हैं तो आपका ट्रस्ट बन जाता है because I B C H S का प्रोजेक्ट है, intelligence bureau employees cooperating housing society. आप स्मार्ट सिटी में प्लॉट लेते हैं तो आपका ट्रस्ट फैक्टर जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है because H R L का प्रोजेक्ट है, हबीर फिक लिमिटेड का, जिनकी पाकिस्तान में सेवेंटी टू ईयर्स की हिस्ट्री है। तो इसलिए डेवलपर की हिस्ट्री जो होती है वो बड़ी अहम होती है।
अगर आप प्रोजेक्ट्स देखते हैं, डेवलपमेंट के रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स देखते हैं, तो आपको सबसे पहली चीज़ जो कंसर्न रखनी चाहिए वो देखनी चाहिए कि आपके पैसे किसकी जेब में जाएंगे। जैसे nova city Islamabad है, न्यू सिटी ऑलरेडी डिलीवर किया हुआ है, उसके बाद nova सिटी आया है, तो उसके डेवलपर के ऑन ग्राउंड एक स्टेटस है, एक मार्केट वैल्यू है, तो उसकी बेस पे आप उस पर ट्रस्ट करते हैं। तो इसी तरह जो G F S builders and developers हैं, इनका कराची में एक बहुत बड़ा नाम है। इन्होंने कराची में मल्टीपल प्रोजेक्ट्स, एक प्रोजेक्ट नहीं मल्टीपल प्रोजेक्ट्स हैं जो ऑन ग्राउंड डिलीवर किए हुए हैं, जिसमें सबसे पहले Malir town residency phase one, phase two, phase three, phase four, phase five, phase six, phase seven, phase eight, phase nine. ये मलीर टाउन रेजिडेंसी के नाइन फेजेज एक ही डेवलपर की तरफ से ऑन ग्राउंड वहाँ पे डिलीवर किए जा चुके हैं। फिर आता है north town commercial. North town commercial भी इसी डेवलपर की तरफ से ऑन ग्राउंड वहाँ पे एग्जिस्ट करता है, डेवलप किया जा चुका है। नॉर्थ टाउन रेजिडेंशियल रेजिडेंसी उसके फेज़ वन और फेज़ टू वो भी कराची में डिलीवर किए जा चुके हैं। ये थर्ड है। अब ये मैं आपको प्रोजेक्ट्स जो गिनवा रहा हूँ, ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जिनके नाम कराची में काफ़ी लोग इसको वाकिफ़ हैं, इससे मुमासलत रखते हैं, इसलिए इस प्रोजेक्ट के नाम जो है वो बड़ी कॉमन सुनने में आपको मिलते हैं। Malir town phase one to nine, north town commercials, north town residential phase one, phase two, north town industrial area जिसका उन्होंने ऑलरेडी डिलीवर किया हुआ, ये नंबर फोर हो गया। नंबर फाइव के G F S mega tower. अब G F S mega tower G plus forty की एक बिल्डिंग है जो G F S builders and developers की तरफ से कराची में ऑलरेडी बनाई जा चुकी है और उसके बहुत ज़्यादा रेजिडेंट्स आपको वहाँ पे खुश खुर्रम ज़िंदगी गुजारते हुए मिलेंगे। ये तो एक कॉमन प्रोजेक्ट जो नेम मेनली जो आपको मेन स्ट्रीम प्रोजेक्ट्स मिलते हैं। इसके अलावा ऑलरेडी 45 प्लस प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो इस G F S builders and developers ने कराची में डिलीवर किए हुए हैं और इनका एक मार्केट वैल्यू है, इनकी एक मार्केट रेपुटेशन है। ये इस्लामाबाद में अपना पहला प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं, यानी कि जो मेम्बरान स्पेसिफिकली कराची बेल्ट से हैं वो इस प्रोजेक्ट से बड़ी अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। जैसे nova सिटी की आप बात करते हैं ना, तो nova सिटी की मोस्टली मेम्बरान जो है वाह कैंट, अटक और तहसील जो दूसरी के पी के वाली साइड है, उस साइड के लोग इससे प्रोजेक्ट से वाकिफ़ हैं, न्यू सिटी वाह कैंट से। तो इसलिए nova सिटी की जो मार्केट वैल्यू है, इन्वेस्टर्स हैं वो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट करते हैं उस साइड को, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा market value, market share hold करते हैं उस तरफ। अब सेम गोज फॉर this के 7 Wonders City जो है, इसमें कराची की जो मार्केट है उसमें G F S builders and developers का एक बहुत बड़ा शेयर है, बहुत बड़े स्टेक्स हैं। तो इसलिए कराची के जो डेवलपर्स या मेम्बरान हैं, अगर वो इस्लामाबाद में प्रॉपर्टी में इंटरेस्टेड हों, इस नाम से पहले वो वाकिफ़ हैं, वहाँ पे ऑलरेडी उन्होंने डिलीवरेंस देखी हुई है, तो उनके लिए बड़ा फिजिबल प्रोजेक्ट बन जाता है 7 Wonders City Islamabad. अब जी इसकी नंबर थ्री क्या था प्राइसेस की बात। अब इसमें फॉर the time being जो प्री लॉन्च रेट थे, जो बेसिक रेट थे, जो सबसे पहले लॉन्च किए गए थे, मैं उसके बारे से आपको बता दूं। ये जो प्रोजेक्ट्स मैंने काउंट करवाए ना, ये प्रोजेक्ट्स ऑन ग्राउंड कराची में आज की डेट में एग्जिस्ट करते हैं। इनमें कोई दो राय नहीं है कि ये प्रोजेक्ट कल को बनेंगे या बन रहे हैं या ऐसा कुछ, ये ऑन ग्राउंड एग्जिस्ट करते हैं। अब आते हैं जी प्राइसेस के हवाले से। पाँच मरला का जो प्लॉट है उसकी प्राइस है सोलह लाख पचास हज़ार रुपये, एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये डाउन पेमेंट देके अपने प्लॉट बुक कर सकते हैं। दस मरला, सात मरला का जो प्लॉट है वो है तेईस लाख दस हज़ार रुपये का, तो दो लाख इकतीस हज़ार रुपये देके आप इस प्लॉट को बुक कर सकते हैं। इसके बाद दस मरला का प्लॉट और दस मरला प्लॉट की जो प्राइस है that is thirty three lakh rupees और आप सिर्फ तीन लाख तीस हज़ार रुपये देके ये प्राइस पे प्लॉट बुक कर सकते हैं। ये सोसाइटी के फर्स्ट रेट्स हैं। मैं आने वाले दिनों में ट्राई करूँगा 7 Wonders City के जो रिवाइज रेट्स हैं उनके कंपैरिजन की वीडियो बना दूँ कि फर्स्ट रेट क्या थे, सेकंड रेट क्या थे, थर्ड रेट क्या थे, जितने भी इनके रेट्स हैं मैं उसके हवाले से सेपरेट वीडियो बना दूंगा। So this was it from today. अगर आपको सेवन वंडर सिटी में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।